जो white heads होते हैं वो closed common bones होते हैं उनका मूँ जो है वो उपर से बंद होता है और वो उसके अंदर क्या होता है उसके अंदर एक white color का cheesy सा material होता है जो कि basically sebum होता है या sabacious glands की secretion होती है और इसका मूँ उपर से बंद होता है और cheesy white color जो है वो आपको नजर आएगा ठीक है और जो blackheads होते हैं वो basically open comedones होते हैं उनका मुँ उपर से open होगा और उसमें आपको एक black color नजर आ रहा होता है वो किस वज़ा से होता है वो keratin का plug होता है यानि कि उसमें keratin होती है और उसके साथ dirt और dust वगरा भी हो सकती है ठीक है तो ये दो तरह के जो है वो क्या कहते हैं comedones हो अब आजाता है कि ये बनते क्यों हैं क्योंकि जब हमें पता ही नहीं होगा कि ये चीज बनेगी कैसे या बन क्यों रही है तो हम उसे cover up कैसे करेंगे और उसे ठीक कैसे रखेंगे तो ये बनते क्यों हैं ऐसा होता है कि जब sebaceous glands जो है वो hyperactive होते हैं या ज़्यादा काम कर होते हैं तो sebum थोड़ा ज्यादा बनेगा अगर उसके साथ साथ आप pores की सफाई नहीं करेंगे pores की cleansing नहीं करेंगे तो definitely उसकी वज़ा से white heads बन सकते हैं ठीके जी और उसी तरह से अगर keratin और dirt और dust जो है वो pores में फस्ती चली जाएगी और क्या कहते हैं हम उसकी cleansing नहीं कर र होती है कि हमने करना क्या है क्या हमारी skin oily है या oily एह इसकी वज़ा से बन रहे है हमारी skin dry है इसकी वज़ा से बन रहे है कुछ समझ नहीं आता sometimes यह होता है कि लोगों की skin dry होती है लेकिन वह inappropriate यानि कि जो unsuitable moisturizers है वह लगा रहे होते हैं और cleansing नहीं कर रहे होते तो उनके white heads ब सिङयुद जदा बनाती है।ो तो उसके उपड़ सीवं के उसके साथ साथ वह एप्रोपियेट तरीके से शुटपल तरीके अपनी स्किन की क्लिंसिंग नहीं कर रहे होते हैं. तो उसकी वज़ा इस जो है वो blackheads बन रहे होते हैं अब whiteheads and blackheads तो बन रहे होते हैं लेकिन समझ नहीं आरी होती है कि हम कहां गलत हैं क्या हमारा कोई product खलत है क्या हमारी routine में कोई issue है जिसकी वचहा से ये हो रहा है और इसके इलावा ऐसा क्या reason है कि हमारे face के ओपर white heads black heads बन रहे हैं तो उसके जो main reasons है वो मैंने आपको बता दिये है अब हम आजाते हैं कि इसमें क्या चीज नहीं करनी सबसे पहले मैं ये बात करूँगी कि क्या चीज हमने नहीं करनी लेकिन ये बताने से पहले मैं आपको एक चीज बताना चारती हूँ आज की बहुत बड़ी news, good news बलके अभी के लिए happy news और वो ये है कि जिस तरह जिस तरह आप लोग जो है वो हमें YouTube पे join करते जाएंगे और अपने questions भेजते जाएंगे तो आज जो है वो हमारा जब session end होने वाला होगा तो उससे पहले जो balloting चल रही है आप लोग हमें questions send कर रहे हैं तो पीछे से हम जो है वो balloting कर रहे हैं तो कोई एक जो है वो lucky बंदा होगा जिसको आज ही जो है वो हम announce करेंगे कि वो हमारा gift hamper जीता है लेकिन उसके लिए आपको हमारे live session में आना पड़ेगा और comments करने पड़ेंगे ठीक है वो ही जो आप comments भेज रहे होंगे हमें join करने के बाद उसी में से हम balloting करके और at the end of the session जो है वो हम एक lucky winner जो है उसको announce करेंगे तो जल्दी जल्दी सबको बता दें जो भी आपके friends बगारा है जो भी family है उसको बता दें कि वो join कर ले और देखते हैं कि by the end of session कौन lucky winner रहेगा ठीक है जी अब मैं सबसे पहले आपको यह बता दूँ कि कौन कौन सी चीजे हैं जो आपने white heads, black heads अगर आपकी skin पे बन रहे हैं तो आपने नहीं करती हैं जी सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपने क्या नहीं करना क्या avoid करना है आपने जी दो चीजें avoid करनी हैं एक तो अपने हाथ हाथों से प्रेस कर करके white heads और black heads को आपने बिल्कुल निकालने की कोशिश नहीं करनी क्यूंकि उससे सिरफ और सिरफ आपका infection बनेगा infection क्या कहतें infective हो जाएगी आपकी skin उसके उसके उपर infection होना शुरू हो जाएगा क्या है उसके उसके बाद आजाता है कि अपनी skin को खींचे नहीं बहुत सारे ऐसे methods होते हैं जो कि किये चारे होते हैं उससे skin के उपर white heads black heads बल्के और ज्यादा बनते हैं क्योंकि पोर्स ग्लॉग हो जाते हैं वो क्या होता है पोर्स आपका sabaceous gland और आपका sabaceous gland stimulate हो जाते हैं और उससे और भी जाता पनते हैं क्या है जी हाँ जितने भी pulling hair को pull करने वाले methods होते हैं conventional methods जैसे क्या कहते हैं waxing है threading है या पर tweezers से आप ऐसे निकालते हैं बालों को इन सबसे जो है वो क्या होगा इन सबसे जो है वो आपके sabaceous gland stimulate हो सकते हैं और उसकी वज़ा से आपको whiteheads blackheads बनना ज्यादा हो सकते हैं एक और काम जो आपने बिलकुल नहीं करना वो क्या है वो है जी steam ले ली और steam लेने के बाद सारे के सारे pores खुल गए उसके बाद दबा के अपनी तरफ से आपने whiteheads blackheads निकाल ली है और उसके बाद क्या हुआँ उसके बाद यह होता है कि आपके pores जो है वो खुले रह जाते हैं और जब को खुले रह जाते हैं तो उसके अंदर फिर तूबारा सुपन बनेगा, whitehead बन जाएगा और उसके अंदर kyaoricin plug बनेगा, dirt फसेगी और फिर तूबारा से प्लाक हैट बन जाएगा एक और चीज जो आपने बिल्कुल नहीं करनी है, इसमें मैं दो तीन चीजों की जो home remedies में यूज होती हैं, उनका नाम नेने लगी हूँ, ये चीजे हैं home remedies हैं और लोग बढ़े consistently और बहुत ज़ादा कर रहे होते हैं, पर it's very dangerous for the skin, एक तो skin के ऊपर lemon यूज करना, फिर skin के ऊ avoid करें, अब मैंने आपको avoid करने वाले points बता दी हैं, अब हम आजाते हैं कि हम अपनी routine में ऐसा क्या करें, जिसकी वज़ा से white heads, black heads बना बंद हो जाए हमारे control में आजाएं, जी, वो क्या क्या है, सबसे पहले तो ये है कि अपनी skin की सफाई का ख्याल रखना, यानि कि skin को wash कर करना, suitable face wash से wash करना, या suitable चीज से wash करना, जो कि आपकी skin type के हिसाब से हो, वो बहुत जरूरी है, खाली wash करना जरूरी नहीं है, ठीक है, उसके बाद आचाता है, cleansing करना, cleansing क्या होता है, cleansing जो है, वो आपके pores की deep cleansing के लिए यूज किये जाते हैं, जो cleansers होते हैं, और cleansing balms होती है, cleansing gels होते हैं, cleansing paste होती है, ठीक है, cleansing करना, skin के उपर बहुत जरूरी है, क्योंकि आप cleansing करेंगे, तो आपके pores जो है, वो deeply साफ हो जाएंगे, जब वो साफ हो जाएंगे, या साफ रहेंगे, तो मैंने आपको बता दिया है, कि ना white heads बन सकेंगे, क्योंकि sewa में accumulate ही नहीं हो और ना ही keratin plugs बनेंगे, और उसकी वज़ा से blackheads भी नहीं बनेंगे, ठीक है, तो cleansing बहुत ही ज्यादा important step है, फिर आजाते है exfoliate करना, exfoliation क्यों ज़रूरी है, exfoliation इसलिए ज़रूरी है, कि वो dead cells को उतारती है, dead cells को हटाती है, तो उसकी वज़ा से सफाई करना आसान हो जाएग और आप देखेंगे कि आपकी skin के उपर अब जो भी आपकी regime है, जो भी आपकी skin routine है, वो ज़्यादा अच्छा काम करी है, और आपकी skin जो है, वो आपको ज़्यादा बेतर results देना शुरू करतेगी, उसके बाद हम आज आते हैं कि suitable makeup products यूज़ करना, या जो daily के products हैं, जिसम ज़्यादा बनेंगे, ठीक हो गया, उसके बाद आजाता है कि आपने makeup या कोई भी product यूज़ करना है, वो कैसा लें, वो जी आप लेंगे oil free, ठीक है, जितने भी आपके makeup products हों, या दूसरे जो है, वो daily routine के products होने चाहिए, वो सब आपके oil free होने चाहिए, ताके pores क्लॉग न फस ना जाए और फिर आपको whiteheads, blackheads ना बने, इसके इलावा क्या आजाता है, जी हाँ, आपने makeup करना है और आप brushes इस्तमाल करते हैं, तो please अपने sponges, beauty blenders और अपने brushes को wash करें, अगर आप गंदे यूज़ करेंगे या गंदे यूज़ करते रहेंगे, उनकी पूर hygiene होगी, त तो definitely whiteheads, blackheads बने का चांस ज्यादा होगा, उसके बाद आजाता है, जी के आपके बहुत सारे ऐसे products होते हैं, जो के jars में होते हैं, jars में होते हैं, tubs में होते हैं, जिसमें आप finger डाल डाल के उसको निकालते हैं और लगाते हैं, ऐसे जो packings होती हैं, उनमें बहुत ज्यादा च उस jar में डाला और उसके बाद आपने उसको यूज किया, तो वो जो contamination होती है, वो बहुत easily हो जाती है, jars में, tubs में, इस तरह के सारे products में, तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि आप उसे neat and clean रखें, उसका क्या तरीका होता है, लगाने से पहले अपने hands को अच्छी तरह आपना हो जाए, ठीक है, उसके बाद आजाता है कि आपके बहुत सारे ऐसे products होते हैं, जो कि directly skin के उपर लगते हैं, टच करते हैं, उनको आपने किसी के साथ शेर नहीं करना, इसमें आपके beauty blenders आते हैं, आपके sponges आते हैं, आपके brushes आते हैं, यह सब चीजें, ऐसे brush वाली भी होती हैं, जैसे आपका lip color है, ब्रश वाला वह अपने यूज्स कर लिया है, तो साथ दूसरे को भी दे दिया है, और भो शेर कर रहा है, या आपने किसी का लेकर शेर किया है, टिंट होते हैं, जिनके आगे brushes लगे वे होते हैं, वो आप भी यूज कर रहे हैं, और प्ली तो आप देखेंगे कि आपकी जो skin है उसके उपर irritation होगी और उसकी वज़ा से भी आपकी skin जो है वो खराब हो सकती है फिर हम आजाते हैं कि आपने scalp को wash करके रखना है अगर आपका scalp oily होगा या oily रह जाएगा तो आप देखेंगे कि face के pores भी clog हो जाया करेंगे scalp के oil की बात कर रहे हूं उस सर के उपर जो oil आ जाता है या oily scalp होता है अगर आप उसको साफ नहीं रखेंगे तो आपके face के pores भी clog होंगे और आपको white heads, black heads जादा बनेंगे ठीक है जी? अब last में क्या आ जाता है कि आपने pillow covers यानि कि जो क्या कहते हैं तक्हिओं के घलाफ होते हैं तक्हिओं के cover होते हैं उनको साफ रखना है क्योंकि उसी के उपर आप सोते है, उसी के उपर आपका face रहे वो touch करता है और पता यह चलता है वो क्योंकि बहुत जज़ादा harsh कप onlar के थे या पिर जैसे बहूत सख्त cotton होती है इस किसम के या फिर आप जो उसके इलावा जो है वो साफ नहीं होंगे तो फिर भी white heads black heads बनने का चांस जो है वो ज्यादा हो जाता है ठीक है जी तो ये थे ये थी हमारी to do list यानि के आपने कौन-कौन सी चीज़ें करनी है कौन-कौन सी precautionary measures लेंगे कौन-कौन सी चीज़ें वो आपे avoid करेंगे ये दोनों चीज़ें मैंने आपको बताई है ताके आपके skin पर white heads black heads ना बन सकें ठीक है अब हम आजाते हैं कि हाँ सबसे पहले मैंने दुबारा से announce करना है आप सब जो है वो हमें join करें YouTube पे और उसके इलावा जो है हमें comments करें हमें questions भेजें जो भी आप कहना चाहते हैं इवन आप अपना कुछ शेयर करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं और by the end of session हम balloting करेंगे और एक lucky winner जो है वो announce करेंगे जिनको हम जो जैसे हम से details शेयर करेंगे तो हम आपको कल ही आपका gift hamper जो है वो dispatch करतेंगे ठीके जी अब अब मैं आपको कुछ products दिखाने वाली कि क्लिंजिंग करना बहुत जुरूरी है अब मैं आपको क्लिंजिंग की दो products दिखाने वाली हूँ ताकि आप लोगों को understanding होगी देखें यह है यह product है cleansing के लिए cleansing clay है पेस्ट कहलें जो भी आप कहना चाहते हैं अच्छा यह जो है यह जो बहुत जादा sweaty, oily और young skin होती है य यह जो है यह आपकी skin को normal रखने में help करेगी ठीक है अच्छा अब एक और जो मैं दिखा रही हूँ यह basically जो है यह अगर थोड़ी mature, थोड़ी dry, थोड़ी aged skin है तो फिर यह वो यूज कर सकते है normal skin वाले भी कर सकते है ठीक है यह भी cleansing है अब यह मैंने आपको दो जो है वो cleansing paste यह cleansing glaze दिखाए है ठीक है अच्छा cleansing करने का तरीका क्या है यह बहुत important इसको सुन ले cleansing हमेशा जो है वो face wash करने से पहले की जाती है दस से बारा second cleansing करने के लिए पूरे face की काफी है उससे जादा आपको नहीं करना ठीक है और अगर आप face और neck ले रहे हैं तो 15 minute बहुत है उ जिनकी प्रोन है वो दिल में दो दफा कर सकते हैं जैसे सुभा और रात को सोने से पहले 10 second कर लिया करें और जिनकी स्केन नॉर्मल है या नॉमल टू ड्राय है वो सिरफ एक दफा रात को सोने से पहले जब face wash करना है तो उससे पहले 10 seconds के लिए cleansing कर लिए अब मैं आपको exfoliation क products दिखा रही हूँ ये दिखें ये product है ये भी exfoliant है और ये जो है जिनकी skin के उपर blemishes है जिनकी skin के उपर spots पड़े वे हैं जिनकी skin के उपर pigmentation है ये उनके लिए बहुत अच्छा है सिरफ 10 seconds के लिए आपने exfoliation करनी होती है अब आपको एक और product दिखा रही हूँ इसको देख आपने 10 seconds के लिए करना होता है अब मैंने आपको दो products दिखा दी है जो कि exfoliation के लिए है अब मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि exfoliation जिनकी skin normal to dry या agent है वो हफते में दो दफा करने 10 seconds के लिए और जिनकी skin जो है वो बहुत जादा oily है sweaty है acne prone है बहुत जादा oily है तो फिर एक दिन चोड़के एक दिन के बाद 10 seconds के लिए जरूर कर लिए ठीक है